हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। एंड आपको देखा गया तो इस प्रकार का मतलब हिंट मैंने इसके पहले भी यहाँ पे दिया था। हिंट मतलब क्या, तो आप सभी लोगों को पता है इलेक्शन का टाइम अभी स्टार्ट यहाँ पे हो चुका है, ठीक है। काफ़ी सारे स्पीचेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, काफ़ी सारी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड पहले जैसे इलेक्शन हुआ करता था, ठीक है, अभी का इलेक्शन में थोड़ा सा हम लोग को चेंजेस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। चेंजेस मतलब क्या, हम लोग कोई पॉलिटिक्स में घुसना नहीं चाहेंगे, हमारा मकसद सिर्फ share market से रिलेटेड है। हाँ, तो अभी जो भी इलेक्शन में अगर आप देखोगे तो जो भी यहाँ पे जो स्पीचेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, हाँ, वहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो share market से रिलेटेड कुछ ना कुछ इन्वॉल्वमेंट हम लोग को ज़रूर देखने को मिल जाता है। चाहे कंट्रीब्यूशन पूरे स्पीच के हिसाब से अगर देखा गया वन परसेंट का ही क्यों ना हो, बट कुछ ना कुछ तो पॉइंट्स यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे कवर किए जाते ही जाते हैं। और इसकी शुरुआत हम लोगों ने देखी थी पार्लियामेंट से, संसद में भी हम लोगों ने देखा था, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर जी के स्पीच में भी देखा था, एक नहीं बल्कि दो बार देखा था, ठीक है। कोई डायरेक्ट रिकमेंडेशन तो नहीं होते, बट हाँ, अपने स्पीच में share market ये शब्द हम लोगों को पहले तो कभी सुनने को देखने को नहीं मिलता था, बट अभी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है बिकॉज लोगों का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। क्योंकि अगर ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होगा तो हर कोई उनकी बात को सुनने को या फिर रिलेट करने की कोशिश यहाँ पे करता ही है। सो डेफिनेटली यही बदलाव अभी हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुका है। एंड आज की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता है प्राइम मिनिस्टर narendra modi जी का जम्मू कश्मीर में हम लोग को फिलहाल तो दौरा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। एंड वहाँ पे भी जो उनकी स्पीच हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है, तो वहाँ पे भी उन्होंने आज के दिन की अगर हम लोग बात करें एक स्पेसिफिकली स्टॉक से रिलेटेड भी बात उन्होंने यहाँ पे की है, ठीक है। अभी जो एक बिगनर होता है वो ऐसी चीज़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा ओवर एक्साइट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है और कमेंट में तो चीज़ें आ ही जाती है, तो क्या करे, वो स्टॉक को खरीदे या नहीं खरीदे, क्या करे क्या करे, जल्दी बताओ। तो पहले आराम से दोस्तों ऐसी यहाँ पे मतलब कुछ भी बातें सुनकर डायरेक्टली निवेश करना एक कमज़ोर इन्वेस्टर की निशानी होती है। क्या वो स्टॉक इन्वेस्टमेंट वाला है या फिर ट्रेडिंग वाला है, बिजनेस क्या है, ये कौन देखेगा, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर जी ने कौन से स्टॉक की यहाँ पे बात की है उसके ऊपर तो हम लोग ज़रूर यहाँ पे आएंगे। उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट बिजनेसेस की भी बातें उन्होंने यहाँ पे की है। बिजनेसेस मतलब देखिए, जम्मू कश्मीर की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है जे एंड के टूरिज्म से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहता है, बिकॉज वहाँ की जो इकोनॉमी ज़्यादा से ज़्यादा रन होती है वो टूरिज्म के हिसाब से हम लोग को उन-, मतलब बहुत बड़ा योगदान यहाँ पे रहता है। प्लस उसी के साथ साथ आने वाले समय में और कौन-कौन से बिजनेसेस हम लोग को अच्छा ग्रो करते हुए देखने को मिलेंगे जे एंड के में, तो उनसे रिलेटेड भी कुछ पॉइंट्स उन्होंने अपने स्पीच में यहाँ पे सामने रखे हुए हैं। तो कौन सी कंपनीज के ऊपर उसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम लोग को फ़ायदा होते हुए देखने को मिलेगा, तो वो चीज़ मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। देखिए, मेरा काम है आपको share market से रिलेटेड बिजनेस ओरिएंटेड चीज़ों को सिखाना, ठीक है। अभी कुछ लोग अपने अपने हिसाब से वीडियो को देखते हैं, अपना ही मन बना लेते हैं कि शायद से ये कोई रिकमेंडेशन है करके, तो कोई रिकमेंडेशन है नहीं, डिस्क्लेमर भी पढ़ा कीजिए, ठीक है। बस आपको share market सिखाने की कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ। तो चलिए, बिजनेस हिसाब से अगर बोला गया तो शुरुआत करेंगे टूरिज्म से रिलेटेड ही। तो टूरिज्म सेक्टर आपको पता ही है, जे एंड के का लिटरली हार्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड अगर देखा गया तो और भी नए नए टूरिस्ट स्पॉट्स हम लोग को फिलहाल इमर्ज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हम लोग को जे एंड के के और जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। Plus prime minister narendramodi ji की बात करें तो उन्होंने ये भी कहा है कि जो डेस्टिनेशन वेडिंग भी यहाँ पे होती है तो उसके लिए भी जे एंड के को आप ज़्यादा से ज़्यादा सिलेक्ट कीजिए करके, जो कि अभी हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है इस चीज़ की पॉपुलैरिटी। सो टूरिज्म से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो इजी ट्रिप प्लानर जैसी कंपनियाँ, ठीक है, उनका तो ये फुल टाइम बिजनेस ही है, ठीक है। अगर जे एंड के से रिलेटेड अगर ज़्यादा डिमांड आती है तो वो भी अपने पैकेजेस में इन चीज़ों को और भी ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए शुरुआत यहाँ पे कर देंगे। सो इनको तो बिजनेस यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिल जाएगा, तो आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। देन थॉमस कुक जैसी कंपनियाँ, इनको भी इस चीज़ का बेनिफिट यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे मिलेगा, आप चाहो तो इनको भी स्टडी कर सकते हो। काफ़ी लोगों के एक सवाल रहते हैं जब भी हम लोग टूरिज्म की बात करते हैं, कोई सरकारी कंपनी नहीं क्या, तो डेफिनेटली है दोस्तों उस कंपनी का नाम है India tourism development corporation limited, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप कह सकते हो I T D C. Yes, I T D C की भी अगर हम लोग बात करें, जितने भी सरकारी कंपनियां हैं वो कई सालों से आप देख सकते हैं खराबी परफॉर्मेंस दे रही थी। अभी पिछले एक डेढ़ साल में जो परफॉर्मेंस यहाँ पे हुआ है, इसी चीज़ के चलते आप देख सकते हैं जो इसने हाईएस्ट लेवल बनाया था, अगर मैं यहाँ पे आपके सामने रख दूँ, सात सौ रुपये का हाईएस्ट लेवल यहाँ पे बनाया था, वो अभी हम लोगों को जाके वो उस लेवल तक आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है लगभग पाँच पाँच छः छः साल के बाद। सो ये एक चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। आई टी डी सी की बात करें तो टूरिज्म से रिलेटेड आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है, ठीक है। 1966 में इनका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। Hotel, restaurant, transport facilities provide करना, सारी तरीके से जो भी टूरिज्म से रिलेटेड चीज़ें रहती वो ये कंपनियां प्रोवाइड करते हुए देखने को मिल जाती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखोगे तो 87% प्रमोटर के यहाँ पे पास है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का नाम आपको देखने को मिल जाएगा। एफ I S D S आपको ज़्यादा देखने को यहाँ पे नहीं मिलेंगे, बाकी पब्लिक के पास हिस्सा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे तो भाई I R C T C, I R C T C में तो ड्यूअल फायदा होते हुए देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर बात करें modi जी के स्पीच में भी देखने को मिल गया रेलवे से रिलेटेड बातें, रेलवे से रिलेटेड बातें मतलब तो उन्होंने बताया कि अभी रेलवे स्टार्ट होते हुए देखने को मिल चुके हैं, दो वंदे भारत ट्रेन भी हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ संख्या बढ़ेगी सर्विसेज की, आई आर सी टी सी को भी बेनिफिट यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। प्लस उसी के साथ साथ आई आर सी टी सी में भी टी फॉर टूरिज्म देखने को यहाँ पे मिल जाता है, तो जे एंड के से रिलेटेड उनको भी अच्छा खासा बिजनेस मिलते हुए देखने को मिल जाता है। सो इन कंपनीज को भी आप ज़रूर अपने रडार के ऊपर स्टडी पर्पज़ के लिए रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो सिनेमा, यस सिनेमा एंटरटेनमेंट की अगर हम लोग बात करें तो जे एंड के से रिलेटेड पीवीआर आइनॉक्स इन कंपनीज को काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा। अच्छा फ़ायदा होगा मतलब आप सभी लोगों को याद है कि जे एंड के मतलब जब कश्मीर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो 30 साल से भी ज़्यादा समय हुआ था कि वहाँ पे सिनेमा हम लोग को चलते हुए देखने को नहीं मिलते थे। अभी सिनेमा हॉल हम लोग को कम बैक करते हुए देखने को मिल चुके हैं आफ्टर 33 ईयर्स। तो डेफिनेटली यहाँ पे सिनेमा का जो फ़ायदा यहाँ पे अगर होगा, सिनेमा हॉल का अगर लोग ज़्यादा से ज़्यादा मूवीज़ देखेंगे तो पीवीआर आइनॉक्स जैसी कंपनीज को ही फ़ायदा होगा। पहले पीवीआर अलग था, आइनॉक्स अलग था, अभी दोनों का मर्जर हो चुका है। सो पीवीआर आइनॉक्स भी इस चीज़ का अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे ज़रूर उठा सकता है। तो आप चाहो तो इसको भी फर्दर स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम लोग बात करेंगे, डेफिनेटली किसी भी जगह का अगर आपको डेवलपमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर टॉप नॉच वहाँ पे होना चाहिए। तो modi जी के स्पीच की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने ये भी कहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी बढ़ावा यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। इसी चीज़ के चलते एल एन टी जैसी कंपनियाँ, ठीक है, इनको अच्छा खासा बिजनेस मिलने के चांसेस रह सकते हैं। जे एस डब्ल्यू इंफ्रा, इन कंपनीज को भी अच्छा खासा बिजनेस मिल सकता है। अदानी एंटरप्राइज की अगर हम लोग बात करें, इनको भी अच्छा खासा बिजनेस मिल सकता है, ठीक है। तो ये कंपनियाँ आप लोगों के ज़रूर रडार के ऊपर यहाँ पे रहनी चाहिए। देन दोस्तों अभी हम लोग आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट गोल्डन पॉइंट की ओर। गोल्डन पॉइंट मतलब स्पीच में अगर देखा गया अभी तक जितने भी अभी मैंने आप लोगों को कंपनीज आपके सामने रख दी तो किसी का भी नाम नहीं लिया गया था, बट हाँ सेक्टर के नाम यहाँ पे लिए गए थे। सेक्टर मतलब ऑब्वियसली इतना तो बोला जाता ही है कि कौन सा सेक्टर अच्छा कर रहा है और क्या अच्छा करेगा करके, तो इससे रिलेटेड कौन से स्टॉक्स आप स्टडी कर सकते हो वो मैंने मेरे साइड से आप लोगों को यहाँ पे बता दिए। बट अभी जो नेक्स्ट हम लोग कंपनी की बात करने वाले तो यस, modi जी के स्पीच में, प्राइम मिनिस्टर जी के स्पीच में हम लोग को उस कंपनी का जिक्र देखने को यहाँ पे मिला है, ठीक है। तो पहले उन्होंने क्या बोला उन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। एंड कौन से सेक्टर की बात हो रही है तो दोस्तों वो है बैंकिंग। यस, बैंकिंग की अगर हम लोग बात करें तो Jammu and Kashmir bank limited, yes J and K की अगर हम लोग बात करें तो इससे रिलेटेड जिक्र modi जी ने अपने स्पीच में यहाँ पे आज के दिन यहाँ पे किया है। तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे, ठीक है, तो उन्होंने क्या बताया, Jammu and Kashmir bank prevented from sinking in five years. मतलब अगर हम लोग देखा गया तो J&K bank की हालत यहाँ पे ख़राब थी, बहुत ही ज़्यादा नीचे जा रहा था, बट पिछले पाँच साल में हमारी सरकार ने अच्छी तरीके से यहाँ पे काम किया एंड जो उस बैंक डूबने वाली थी उसको हम लोगों ने यहाँ पे बचा लिया है। ये modi जी ने अपने स्पीच में आज के दिन, मतलब जो श्रीनगर में हम लोग को देखने को मिला था, उसका जिक्र यहाँ पे किया था। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें और क्या-क्या पॉइंट उन्होंने इसी से रिलेटेड यहाँ पे रखे थे, उसके हाईलाइट्स मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। जैसे कि देख सकते हैं कि इसके पीछे का रीज़न वो जो पॉलिटिकली जो चीज़ें यहाँ पे रहती है, परिवारवाद, देन, अ, अ, जो पुरानी गवर्नमेंट थी अपने रिलेटिव्स को, नेफ्यूज़ को ही क्या करते थे, मेंबर्स यहाँ पे बनाते थे, ठीक है। जो डिजर्विंग कैंडिडेट है उनको नहीं बनाते थे, मैनेजमेंट भी प्रॉपर नहीं था, मिसमैनेजमेंट के चलते अगर देखा गया तो बहुत ज़्यादा करोड़ों का नुकसान भी यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा था एंड बैंक भी ज़्यादा हम लोग को नुकसान में देखने को यहाँ पे मिल रही थी। ये पॉइंट उन्होंने फिलहाल तो अपने स्पीच में यहाँ पे इंक्लूड किया था। देन उन्होंने बताया कि कैसे उनकी सरकार ने इस बैंक को यहाँ पे बचाया, प्लस उसी के साथ साथ हज़ार करोड़ का भी मदद यहाँ पे J&K bank को यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। एंड प्लस उसी के साथ साथ जो भी, अ, रॉन्गफुल रिक्रूटमेंट्स देखने को यहाँ पे मिली थी, सो उनके अगेंस्ट भी उन्होंने यहाँ पे एक्शन लिया है, जो भी रीजनेबल एक्शन बनता है। तो ये कुछ पॉइंट्स उन्होंने सामने यहाँ पे रखे हुए हैं। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो और कौन से पॉइंट से रिलेटेड उन्होंने बातें यहाँ पे की है, J&K bank से रिलेटेड ही थी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉफिट से related. Yes, J&K bank का जो प्रॉफिट है वो अभी सत्रह सौ करोड़ तक जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो ये एक पॉइंट उन्होंने हाई-, यहाँ पे हाईलाइट यहाँ पे किया है। एंड नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो कुछ और पैरामीटर्स उन्होंने सामने रखे, जैसे कि पाँच साल, पिछले पाँच साल की बात करें तो बैंक का जो बिजनेस था 1.25 लाख करोड़ हुआ करता था पहले, जो कि बढ़कर सवा दो लाख करोड़ तक यहाँ पे जा चुका है। एंड डिपॉजिट्स की भी बात करें जो कि अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास हुआ करते थे, एंड राइट नाउ मतलब उनका जो स्पीच चल रहा था उन्होंने कहा कि वो डबल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। एंड आखिरी पॉइंट उन्होंने बैंक से रिलेटेड यहाँ पे, मतलब आखिरी सेकंड लास्ट पॉइंट की बात करें तो एनपीए की बात की है, जो कि ग्यारह परसेंट हुआ करता था, जो कि अभी रिड्यूस होके केवल फाइव परसेंट तक ही हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो ये सारी चीज़ें जो होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है वो सारा मतलब जिस प्रकार से यहाँ पे डिसीजंस लिए गए हैं उसी चीज़ के चलते बैंक बचते हुए देखने को मिल चुका है। ये पॉइंट उन्होंने अपने स्पीच पे सामने रखा हुआ है। एंड लास्ट अगर हम लोग बात करें तो शेयर प्राइस से रिलेटेड भी उन्होंने यहाँ पे बातें सामने रख दी, जैसे कि 12 गुना शेयर हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिला है, मतलब शेयर गिर के बारह रुपये तक आया था, जो कि अभी करंट प्राइस की अगर बात करें तो वन फोर्टी रुपीज़ तक जाते हुए देखने को मिल चुका है, जो कि ट्वेल्व टाइम्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ये भी पॉइंट उन्होंने अपने स्पीच में यहाँ पे सामने रखा हुआ है। अगर हम लोग चेक करेंगे J&K bank को तो पिछले पाँच साल के हिसाब से स्टॉक एकदम लोएस्ट लेवल पे अगर हम देखेंगे तो कोविड के समय में ग्यारह बारह रुपये के आसपास आते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। एंड वहाँ से लेके अभी तक अगर हम लोग देखें तो वन फोर्टी फिलहाल करंट प्राइस पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर बात करें मार्केट कैप बैंक का तो पंद्रह हज़ार करोड़ का देखने को मिल रहा है। एंड पी एन एल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें प्रॉफिट एंड लॉस, तो बैंक 2012 के हिसाब से अगर देखा गया तो कभी लॉस में था तो नहीं, नेट प्रॉफिट यहाँ पे भी 800 का था, देन हज़ार करोड़ का यहाँ पे भी प्रॉफिट था। फिर नेक्स्ट ईयर 1180 करोड़, फिर 500 करोड़, 400 करोड़, फिर उसके बाद थोड़ा सा कंपनी को यहाँ पे घाटा हुआ था, वो कौन सा ईयर था तो सेवनटीन में हम लोग को घाटा देखने को यहाँ पे मिला था। फिर उसके बाद नेट प्रॉफिट वापस हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिला था। फिर वापस कंपनी को घाटा यहाँ पे हुआ था, वो कौन सा ईयर था तो 2020 में हम लोग को होते हुए देखने को मिला था। एंड उसके बाद नेट प्रॉफिट की बात करें वापस हम लोग को वो देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो पिछले 10 साल की भी अगर हम लोग बात करें तो बैंक को घाटा दो ही बार होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड उसमें भी देखेंगे तो 2017 और 20 हम लोग को देखने को मिला है। मैं पूरे साल के नेट प्रॉफिट के हिसाब से बात यहाँ पे कर रहा हूँ, तो इस एक पॉइंट को भी आप जरूर यहाँ पे नोट डाउन यहाँ पे कर सकते हो। देन अगर हम लोग बात करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न तो लगभग सिक्सटी परसेंट प्रमोटर के पास है। एफ I S की बात करें तो पाँच छः परसेंट, डी I S की बात करें तो सात, ऑलमोस्ट आठ परसेंट एंड बाकी पब्लिक के पास होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी सारी यहाँ पे मैंने कवर कर लिया। अभी सबसे ज़्यादा सवाल यही पूछा जा रहा है, सर क्या J&K bank को हम लोग खरीदे? देखिए अगेन कहना चाहूँगा, मोदी जी ने अपनी स्पीच में उसका जिक्र यहाँ पे किया है। ये रीज़न नहीं होना चाहिए। देखिए आप पहले डिसाइड करो आप इन्वेस्टर हो या फिर ट्रेडर हो। ट्रेडर लोग इन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं, मतलब कभी-कभी स्टॉक सडनली जंप कर लेता है, ठीक है। अभी तक जितना पास्ट रिकॉर्ड मैं प्राइम मिनिस्टर जी की बात करूँ तो उन्होंने जिन भी स्टॉक्स के नाम लिए थे तो स्टॉक्स में हम लोग को एक ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी, ठीक है। तो ट्रेडर इन चीज़ों का फ़ायदा उठाते हैं। अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आप लोगों ने बैंक्स में आप सभी लोगों को पता है जो एनपीए होते हैं वो चेक करना होता है, प्रोविजन को चेक करना होता है, प्रॉफिटेबिलिटी को चेक करना होता है। इन सभी चीज़ों को चेक करके अगर आपको लगता है कि हाँ ये बैंक फंडामेंटली मजबूत है या फिर और आगे अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है, तो उस अकॉर्डिंगली हिसाब से आप लोगों ने डिसीजन यहाँ पे लेना होता है, ठीक है, ना कि इमोशनली। तो इस प्रकार के अभी आने वाले बहुत सारे स्पीचेस आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे, वहाँ पे आपको share market का कोई ना कोई जिक्र जरूर देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। मेरा बताने का मकसद सिर्फ इतना है, देखो खरीदना है, बेचना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, वो आपकी मर्जी, ठीक है, वो आपकी रिस्क, आप अपने हिसाब से रिस्क लेते हो और फ़ायदा होता है तो आप ही का होगा, नुकसान होगा तो वो भी आपका होगा। बट प्रोबेबली मैं हमेशा एक चीज़ आपको हमेशा सिखाते आया हूँ कि कोई भी डिसीजन अगर आप ले रहे हो इन्वेस्टर के हिसाब से, ठीक है, इन्वेस्टर मतलब कौन होता है भाई, जो सालों साल लंबी अवधि की पारी खेलने में बिलीव रखता है, ठीक है, उसको फ़र्क नहीं पड़ता है एक साल में स्टॉक किधर जाएगा करके। उस हिसाब से अगर आप जाने का विचार कर रहे हो तो आपका बिजनेस ओरिएंटेड अप्रोच यहाँ पे होना चाहिए। एंड J&K bank की भी अगर हम लोग बात करें, ये भी सरकारी बैंक है, ठीक है, तो इलेक्शन का माहौल है तो उस हिसाब से भी आप लोगों ने प्रॉपरली विचार यहाँ पे करना चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा।
कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली होगी। तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।